हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें study I Q I A S Hindi.
नमस्कार, क्विक न्यूज प्रोग्राम में आपका स्वागत है। टॉपिक है WHO monkeypox का नाम बदलकर MPOX करेगा। विश्व स्वास्थ्य संगठन WHO monkeypox का नाम बदलकर MPOX करने की योजना में है। इस साल की शुरुआत में 70 से अधिक देशों में रिपोर्ट किए गए monkeypox virus को नष्ट करने के लिए यह कदम उठाया जा रहा है। US news outlet की रिपोर्ट के मुताबिक आने वाले कुछ दिनों में monkeypox का नाम बदलकर MPOX करने की घोषणा कर दी जाएगी। इसके अलावा ये भी कहा जा रहा है कि अमेरिका में बाइडेन प्रशासन ने WHO के अधिकारियों को निजी तौर पर monkeypox का नाम बदलने के लिए कहा था। साथ ही अमेरिका ने चेतावनी दी थी कि अगर विश्व स्वास्थ्य संगठन ने उनके सुझाव पर ध्यान नहीं दिया तो वह एक तरफा कार्रवाई कर सकते हैं। इस प्रकार अमेरिका के बढ़ते दबाव के कारण भी monkeypox का नाम बदलने का निर्णय लिया गया है। बाइडेन प्रशासन का मानना है कि वायरस का नाम विशेष रूप से अश्वेत लोगों के बीच सामाजिक बुराई को बढ़ा रहा है और टीकाकरण अभियान को भी धीमा कर रहा है। इसके अलावा सार्वजनिक स्वास्थ्य विशेषज्ञों और एलजीबीटी कार्यकर्ताओं द्वारा भी वायरस के नाम में बदलाव के लिए अभियान चलाए जा रहे थे। इनका मानना है कि इसे monkeypox कहना गलत है, क्योंकि यह अफ्रीका के बारे में पहले से मौजूद नस्लवादी रूढ़िवादिता को बढ़ाता है। monkeypox जो एक जूनोटिक वायरल बीमारी है, पश्चिमी और मध्य अफ्रीकी देशों में स्थानिक है, लेकिन इस साल की शुरुआत में दुनिया भर में इसके अस्सी हजार से भी अधिक मामले दर्ज किए गए। उन्नीस सौ अंठावन में कई बंदरों में इस वायरस की पुष्टि होने के बाद इसका नाम monkeypox रखा गया, जबकि मनुष्यों में इसकी पहचान पहली बार 1970 में कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य में एक नौ महीने के लड़के में हुई थी।